Hello friends, welcome to Sunbik classes. ये वीडियो है eduteria के 5000 प्लस एमसीक्यू बुक के प्रैक्टिस सेट नंबर पचासी एवं छियासी। इससे पहले का सारा प्रैक्टिस सेट लोड कर दिया गया है, प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है। आप वहां पर जाके देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी बेहतर कर सकते हैं। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर पचासी के पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संयुक्त राज्य अमेरिका से। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में संबंधित व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकते हैं? किस अनुच्छेद के तहत राज्यसभा में मनोनीत किया जाता है साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा से संबंधित व्यक्तियों को? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद अस्सी के तीसरा में वर्णन है। अगला है, राष्ट्रपति किस वीटो के तहत किसी विधेयक को संसद के पास पुनर्विचार हेतु भेजता है? राष्ट्रपति किस वीटो के तहत किसी विधेयक को संसद के पास पुनर्विचार हेतु भेजता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, निलंबनकारी वीटो के अधिकार। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक अधिकारों की संख्या सात से छः कर दी गई है? किस संविधान संशोधन के तहत? पहले मौलिक अधिकार सात था, अब उसे छः कर दिया गया। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा सात से छः कर दिया गया मौलिक अधिकार को। अगला है, राष्ट्रपति के पद हेतु निम्नलिखित में से कौन अर्हताएं शामिल नहीं है? कौन शामिल नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, कम से कम सौ अनुमोदक हो, ये शामिल नहीं है। वह पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, ये शामिल है। वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने योग्य हो, ये भी सही है। कम से कम पचास प्रस्तावक हो, ये सही है। पचास प्रस्तावक, पचास अनुमोदक होना चाहिए। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री के नेतृत्व में पहली बार लोकपाल विधेयक संसद में लाया गया? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंदिरा गांधी के नेतृत्व में उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। पहली बार लोकपाल विधेयक संसद में लाया गया उन्नीस सौ अड़सठ में इंदिरा गांधी के नेतृत्व में। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन संसदीय शासन व्यवस्था की विशेषता नहीं है? संसदीय शासन व्यवस्था के विशेषता नहीं है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निचले सदन का विघटन न होना। निचले सदन का विघटन न होना संसदीय शासन व्यवस्था की विशेषता नहीं है। अगला है, निम्नलिखित में से किसका वरीयता क्रम ऊपर है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री का। इन चारों में से वरीयता क्रम सबसे ऊपर प्रधानमंत्री का है। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम का एक हिस्सा था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत के दो भागों में विभाजित किया जाना प्रावधान उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम का एक हिस्सा था। अगला देखते हैं कि मानव विकास सूचकांक की गणना किस आधार पर की जाती है। मानव विकास सूचकांक की गणना किस आधार पर की जाती है? और इसका आंसर हो जाएगा जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, ये सही है, साक्षरता दर पे और प्रति व्यक्ति आय पे, ये तीनों पे किया जाता है मानव विकास सूचकांक की गणना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला है बोत्सवाना की राजधानी कहाँ है? बोत्सवाना की राजधानी कहाँ है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गेबोरोन। नेक्स्ट है निम्न में से कौन भू आवेशित देश नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नामीबिया। भू आवेशित देश नहीं है, नामीबिया है। अगला है निम्न प्रमुख द्वीपों को उनके क्षेत्रफल के आधार पर घटते क्रम में दिया गया है, निम्न में से कौन सा क्रम सही है? प्रमुख द्वीपों को क्षेत्रफल के आधार पर देखना है। और इसका आंसर हो जाएगा option B New Guinea, Borneo, Madagascar और उसके बाद सुमात्रा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है सेवराई की पहाड़ियाँ भारत के किस राज्य में स्थित है? सेवराई की पहाड़ियाँ, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं पालघाट दर्रा किन दो राज्यों के बीच स्थित है? पालघाट दर्रा किन दो राज्यों के बीच स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी केरल और तमिलनाडु। बिहार के निम्न जिलों में से कौन सा जिला किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा से संबंधित नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्णिया किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा से संबंधित नहीं है, जबकि मधुबनी, सीतामढ़ी और अररिया जिला की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगती है। नेक्स्ट है चाय की खेती हेतु निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त होती है चाय की खेती के लिए? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लेटेराइट मिट्टी। अगला देखते हैं अनुपम झील बिहार के किस जिले में स्थित है? अनुपम झील बिहार के किस जिले में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कैमूर में स्थित है। हुंडरू जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी झारखंड में स्थित है हुंडरू जलप्रपात। अगला है अमेरिकी वैज्ञानिक एडविन हबल का नाम निम्नलिखित में से किस सिद्धांत से जुड़ा है? एडविन हबल का, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिग बैंग सिद्धांत से। किस सिद्धांत से? बिग बैंग सिद्धांत से। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से सुमेलित युग्म को पहचानिए कि किस वेद का यज्ञकर्ता कौन होते हैं, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अथर्ववेद के ब्रह्मा, ये सही है। बाकी ऋग्वेद के उद्गाता, यजुर्वेद के होता, सामवेद के द्रव्य, ये तीनों गलत है। अगला है बिहार में हुए व्यक्तिगत सत्याग्रह के पहले सत्याग्रही कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी श्री कृष्ण सिंह। बिहार में जो व्यक्तिगत सत्याग्रह हुए थे उसके पहले सत्याग्रही थे श्री कृष्ण सिंह। नेक्स्ट है अब हमें खुलेआम बगावत कर देश को विदेशी शासन से मुक्त करना है, और साथियों मैं आपका और अपने सभी देशवासी भाइयों और बहनों को इसमें शामिल होने के लिए आह्वान करता हूँ। निम्न में से किसने ये घोषणा की थी? और इसका आंसर था ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस ने। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला सम्मेलन आयोजित किया गया था, कहाँ किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लखनऊ में किया गया था।
नेक्स्ट है, मौर्य प्रशासन में राजस्व संग्रह करने वाले कहलाते थे। जो मौर्य प्रशासन में राजस्व संग्रह करते थे तो वो क्या कहलाते थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, समाहर्ता। नेक्स्ट है, हरदयाल बाबा हरिनाम सिंह टुडीलाट, बाबा मोहन सोहन सिंह भगना और गुरुदत्त सिंह जुड़े थे। हरदयाल बाबा हरिनाम सिंह टुडीलाट, बाबा सोहन सिंह भगना और गुरुदत्त सिंह जुड़े थे। किससे जुड़े थे? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन सी, गदर आंदोलन से। बी राघवाचारी द्वारा निम्न में से कौन सा संगठन स्थापित किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मद्रास महाजन सभा। बी राघवाचारी द्वारा कौन सा संगठन स्थापित किया गया? तो मद्रास महाजन सभा। अगला है, महात्मा गांधी द्वारा प्रथम बार मजदूर आंदोलन को समर्थन कब दिया गया? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अहमदाबाद मिल आंदोलन के समय। अगला है, द ग्रीन पैम्पलेट किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? द ग्रीन पैम्पलेट, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महात्मा गांधी के द्वारा द ग्रीन पैम्पलेट. शारदा अधिनियम में लड़कियों की विवाह की उम्र सीमा रखी गई थी और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौदह वर्ष। शारदा अधिनियम में लड़कियों का विवाह की उम्र रखी गई थी चौदह वर्ष। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन धमनी के बारे में सही है? तो शुद्ध रक्त हृदय से शरीर के विभिन्न भागों तक ले जाती है, ये सही है। धमनी की दीवार मोटी एवं लचीली होती है, ये सही है। धमनी की दीवार पर रक्तचाप अधिक होती है। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन, ये तीनों सही है। अगला है, डर्मेटाइटिस नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होती है? डर्मेटाइटिस रोग, और इसका आंसर हो जाएगा option C, vitamin B three के कारण होती है डर्मेटाइटिस। नेक्स्ट देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा किस नियम से जानी जा सकती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फ्लेमिंग के वाम हस्त से। चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल की दिशा किस नियम से जानी जाती है? तो फ्लेमिंग के वाम हस्त से। अगला है, भार का मात्रक होता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यूटन होता है भार का मात्रक। नेक्स्ट देखते हैं, आरएनए और प्रोटीन बनाने में कौन सा प्लांट हार्मोन उपयोगी होती है? कौन सा प्लांट हार्मोन उपयोगी है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, साइटोकाइनिन। आरएनए और प्रोटीन बनाने में कौन सा प्लांट हार्मोन उपयोगी है? तो साइटोकाइनिन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसमें त्रिविमीय क्रिस्टल प्रणाली नहीं पाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ग्रेफाइट में। नेक्स्ट है, रेडियो सक्रिय तत्व बीटा किरणों का उत्सर्जन करता है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नाभिक से। किससे? नाभिक से। आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण कैसा होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, घटता है। बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुण घटता है।
नेक्स्ट देखते हैं, वैद्युत संयोजन बंधन बनाता है और इसका आंसर हो जाएगा विपरीत आवेशित आयनों के बीच, विपरीत आवेशित आयनों के बीच। नेक्स्ट है, अम्ल वह पदार्थ है जो क्या करता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एच पॉजिटिव देता है। अम्ल क्या देता है? एच पॉजिटिव देता है। अभिक्रिया का वेग निम्नलिखित में से किस पर निर्भर नहीं करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अभिक्रिया के अनुकता पर। किस पे? अभिक्रिया, अभिक्रिया के अनुकता पर। नेक्स्ट है, मनुष्यों में बौनापन किसके स्राव के कारण होता है? मनुष्यों में बौनापन, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, थायरॉक्सिन हार्मोन। अगला है, पाइरुवेट का पूर्ण ऑक्सीकरण कहाँ होता है? पाइरुवेट का पूर्ण ऑक्सीकरण कहाँ होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, वैसे अंग जो उद्भव के दृष्टिकोण से एक दूसरे से भिन्न होते हैं परंतु वो एक ही प्रकार का कार्य करते हैं, क्या कहलाते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, असमजात अंग। क्या कहलाते हैं? असमजात अंग। निम्न में से कौन लैंगिक जनन संचरित रोग है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से सभी, गोनेरिया, एड्स, सिफिलिस सभी लैंगिक जनन संचरित रोग है। अगला है, भीमा किसकी सहायक नदी है? भीमा किसकी सहायक नदी है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कृष्णा के। निम्न में से कौन सा शब्द फुटबॉल खेल से संबंधित है? और देख लेते हैं, सेंटर ये फुटबॉल से संबंधित है, स्ट्राइकर भी फुटबॉल से संबंधित है, ट्राई ब्रेकर भी फुटबॉल से संबंधित है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन। अगला है, राजघाट निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की समाधि स्थल है? राजघाट, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महात्मा गांधी का। एस्किमो कहाँ के खानाबदोश शिकारी है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्रीनलैंड के। एस्किमो कहाँ के खानाबदोश शिकारी है? तो ग्रीनलैंड के। अगला प्रश्न देखते हैं कि फ्यूजियामा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? फ्यूजियामा ज्वालामुखी, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जापान में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर छियासी के पहला प्रश्न। छियासी के पहला प्रश्न है कि पादपों में जड़ों द्वारा जल स्थानांतरण का सही क्रम क्या है? पादपों में जड़ों द्वारा जल स्थानांतरण का सही क्रम क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मृदा जल, मूल रूप, कॉर्टेक्स कोशिकाएं, उसके बाद जाइलम। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा हार्मोन ऑक्सी ऑक्सिन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, साइटोकाइनिन। कौन सा हार्मोन ऑक्सिन की उपस्थिति में सेल डिवीजन और विकास में मदद करता है? तो साइटोकाइनिन। अगला प्रश्न है, कास्टिक पोटास का रासायनिक सूत्र है क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा option C, K O H. Caustic potash का रासायनिक सूत्र है के ओ एच। अगला देखिए, सुमेलित करना है सूची एक और सूची दो को, और ये देखना है कि कौन सा सही है। तो रक्त प्लाज्मा हल्के पीले रंग के तरल पदार्थ है। एल्बुमिन जो क्या है वो है ऑस्मोटिक दाब स्थापित करता है, और ग्लोब्यूलिन जो है वो संक्रामक रोगों से रक्षा करता है, और फाइब्रिनोजेन जो है वो रक्त का स्कंदन करता है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीन चार दो एक।
अगला है मोती के मुख्य अवयव है। मोती के मुख्य अवयव है क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option A calcium carbonate. Next है भारहीनता से आप क्या समझते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति भारहीनता कहलाती है। अगला है किसी प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है। किसी प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है किस प्राणी के? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केचुआ के। केचुआ प्राणी के प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है। बहिर्मंडल में गैसों का संयोजन क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीलियम और हाइड्रोजन। बहिर्मंडल में गैसों का संयोजन है हीलियम और हाइड्रोजन। नेक्स्ट है ताम्र के विद्युत अपघटनीय परिष्करण में विद्युत अपघट्य निम्नलिखित में से किसका विलयन है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का। अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का। अगला है अंतरिम सरकार 1946 के मंत्री और उसके विभाग के सही मिलान करें कि कौन सा विभाग किससे है। अंतरिम सरकार 1946 के। नेक्स्ट देख लेते हैं कि क्या है। सरदार पटेल जो है वो गृह विभाग थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि विभाग थे, जगजीवन राम जो थे वो श्रम विभाग के थे और लियाकत अली जो थे वो वित्त विभाग के। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? अनुच्छेद 19 में सात प्रकार के अधिकारों की चर्चा की गई है, ये कथन गलत है। जबकि अनुच्छेद 22 किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण प्रदान करता है, ये सही है। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत पांच प्रकार के रिट जारी करता है, ये भी सही है। अनुच्छेद 18 के तहत सभी प्रकार के उपाधियों का अंत कर दिया गया है, ये भी सही है। नेक्स्ट है संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उपबंध किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भाग नाइन के ख में। अगला है निम्न में से किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। किस अधिनियम के अंतर्गत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। अगला है एक नया राज्य बनाने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है। इस प्रकार के संशोधन के लिए किस प्रकार की बहुमत की आवश्यकता होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए साधारण बहुमत की। नया राज्य बनाने के लिए साधारण बहुमत की जरूरत होती है। अगला है बिहार में चौकीदारी कर नहीं देंगे अभियान की शुरुआत कहाँ से हुई? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंपारण से। चौकीदारी कर नहीं देंगे अभियान की शुरुआत हुई थी चंपारण से। अगला है चंपारण सत्याग्रह के प्रमुख किसान नेता कौन थे? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राजकुमार शुक्ल, जो मुरली भरवा गांव के निवासी थे। निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ चौंतीस में गठित कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से संबंधित नहीं थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस, जबकि जयप्रकाश नारायण, अच्युत पटवर्धन, आचार्य नरेंद्र देव ये तीनों सम्मिलित है, संबंधित है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से।
अगला है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय ब्रिटेन के तत्कालिक प्रधानमंत्री कौन थे? प्रथम गोलमेज के समय, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैकडोनाल्ड। अगला है, निम्न राजपूत राजाओं में से किसको चीन के साथ युद्ध में अपनी ऊँट की टुकड़ी कोर के साथ सक्रिय भाग के लिए चीन पदक दिया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बीकानेर के महाराजा गंगा सिंह। अगला है, भारत छोड़ो आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया से आरंभ की गई? भारत छोड़ो आंदोलन, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्रिप्स मिशन के। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? और इसका हो जाएगा कि जो तृतीय आंग्ला मराठा युद्ध हुआ था वो लॉर्ड हार्डिंग प्रथम के समय हुआ था, ये सुमेलित नहीं है। जबकि प्रथम आंग्ला अफगान युद्ध लॉर्ड ऑकलैंड के समय हुआ था, सही है। प्रथम आंग्ला बर्मा युद्ध लॉर्ड मस्टर्ड के समय हुआ था, ये भी सही है। अंग्रेजों द्वारा सिंध विजय लॉर्ड एलन बरो के द्वारा किया गया था, ये भी सही है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है, समाजवाद क्यों पुस्तक के लेखक कौन है? समाजवाद क्यों, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जयप्रकाश नारायण। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कहाँ आयोजित दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा को पढ़ा था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इलाहाबाद में। कहाँ? इलाहाबाद में। शिवाजी को औरंगजेब ने 16 मई सोलह सौ छियासठ ईस्वी को जयपुर भवन में कैद कर लिया। वहां से शिवाजी किस तारीख को भाग निकले? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 16 अगस्त उन्नीस सौ सोलह सौ छियासठ को। 16 मई सोलह सौ छियासठ को उनको बंद किया गया था और 16 अगस्त सोलह सौ छियासठ को वो भाग गए। नेक्स्ट है, अठारह पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में अकबर के द्वारा एक नवीन कर प्रणाली दहसाला बंदोबस्त प्रारंभ की गई। इस टोडरमल बंदोबस्त भी कहा जाता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत भूमि के कितने भागों में बांटा गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चार भागों में। टोडरमल बंदोबस्त या दहसाला बंदोबस्त। एलोरा की प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों द्वारा कराया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रकूट के द्वारा। अगला है, निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक में नागार्जुन द्वारा सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए माध्यमिक सूत्र के द्वारा। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसके द्वारा जारी किए गए थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हिंद यूनानी के द्वारा। वैदिक काल के ग्रंथों में सिंचाई के साधनों के लिए नहरों के उपयोग की जानकारी मिलती है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अथर्ववेद। अगला है, मांग का नियम के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही है? और इसका आंसर हो जाएगा कीमतें घटने से मांग बढ़ती है, यह सही है। कीमतें बढ़ने से मांग घटती है, ये भी सही है। कीमतें बढ़ने से मांग भी बढ़ती है, ये गलत है। ये गिफेन गुड्स में होता है, गिफेन गुड्स में होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट निम्न में से किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विश्व बैंक के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा संबंध फिलिप्स वक्र द्वारा दर्शाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी के दर के बीच विपरीत संबंध फिलिप्स वक्र के द्वारा दर्शाया जाता है। मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी की दर के बीच विपरीत संबंध।
अगला है निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष कर नहीं है? प्रत्यक्ष कर नहीं है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सीमा शुल्क। नेक्स्ट देखते हैं निम्न में से किस चट्टान प्रणाली से चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी प्राप्त होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विंध्यवन से। विंध्यवन चट्टान प्रणाली से चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है कि जैव विविधता का अर्थ है और इसका अर्थ है सी एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु जैव विविधता का अर्थ है। अगला देखते हैं भारत सरकार द्वारा नई वन नीति किस वर्ष लागू की गई? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ अट्ठासी में। नई वन नीति किस वर्ष लागू की गई? उन्नीस सौ अट्ठासी में। नेक्स्ट है लुसाई पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मिजोरम में स्थित है। माता टीला बांध किस नदी पर स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बेतवा नदी पर, माता टीला बांध। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश की सर्वाधिक साक्षरता दर है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लक्षद्वीप का। अगला है किस नदी पर और किस राज्य की जायकवाड़ी बांध अवस्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोदावरी नदी महाराष्ट्र में। मैंग्रोव वन का विकास किस प्रकार के जल में होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों, खारे जल और मीठे जल दोनों में होता है मैंग्रोव वन का। निम्न में से किसके अंतर्गत पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑर्निथोलॉजी, पक्षियों से संबंधित अध्ययन ऑर्निथोलॉजी। अगला है निम्नलिखित में कौन सी अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी केवल तीन रेडॉन वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं निम्नलिखित में सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पोटेशियम है। काराकोरम, लद्दाख एवं जास्कर श्रेणी किस हिमालय में आते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रांस हिमालय में। काराकोरम, लद्दाख एवं जास्कर ट्रांस हिमालय में आते हैं। वायु परागकण सामान्यतः देखा जाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए घास में। बोरी बिल्ली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बोरी बिल्ली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र में। अंतर्राष्ट्रीय सामुद्रिक व्यापार संगठन आईएमओ का मुख्यालय कहाँ है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लंदन में है। फेडरल असेंबली किस देश की संसद का नाम है? फेडरल असेंबली। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्विट्जरलैंड। ये वीडियो था एडुटेरिया के 5000 प्लस बुक से प्रैक्टिस सेट नंबर पचासी एवं छियासी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।